Fr. लो के पास जिस कि आध रीव को बनाना है तो हम आपको यह आज लेके आए हैं रर्ण पी क्लर के प्रिवेश उलाकर को लेकर अप यहां पर देने वाले हैं, तो सबसे पहला चीज़ हम जो आप लोगों का cover कर चुके हैं, topic उसी पे ही previous questions आपको करवाने वाले हैं, ठीक है, उसके बार हम next आजाते हैं, कि आप लोगों का इसके पास setting arrangement और puzzle जब cover करवाएंगे तो previous questions उसके base पे भी करवाएंगे ठीके ओके तो कोई एक मैम थी वो हमको मतलब हमारे पिछले वीडियो पे ये request के वे थी कि मैम blood relation पे और कुछ questions करवाईए तो मैम आपके request पे हम directly क्या कर रहे हैं puzzle format के कुछ blood relation के question जो RRB clerk में previous yes में आय वे थे especially 2018 and 19 prelims exam में उसी basis पे हम question करवा रहे हैं याद रखिए 2018 और 19 में आप लोग के 2-3 marks के question आय वे थे blood relation से लेगे ठीके ओके तो सबसे पहले हम आप लोग को ये बता दिना जाते हैं अगर आप लोग RRB clerk का form भरे हुए हैं और उस चीज़ के लिए prepare कर रहें तो सबसे पहली बात हम आप लोग को prelims के बारे में बता देते हैं हम आप लोग को prelims exam के बारे में pre exam के बारे में बता देते हैं कि कौन से कौन से टॉपिक पे reasoning में सबसे जादा आप लोगों को focus दे रहा है सबसे पहला ज्याद रखें आप लोग को रूरूल भानके एक्जाम होता है उसमें आप लोग का रह गया 80 questions जिसमें आप लोग का रहता है 40 question reasoning का रहता है और आप लोग का 40 question math का रहता है तो यह रहा आपका पहला चीज दूसरा चीज ज्या होता है each carrying plus one mark अगर आप हर question correct perform करते हैं तो आप लोगो one mark में वहाँ पे credit होता है अगर आप कोई भी question वहाँ पे wrong बनाते हैं तो आप लोगों का उस question में 0.25 का penalty लगता है यहाँ पे आप सब लोग clear होगे तो यह रहा उसके marking का pattern दूसरा चीज रहा आप लोगों का RRB में जो सबसे बड़ा plus point होता है वो यह होता है कि आप लोगों को reasoning और math के लिए sensational timing नहीं दिया जाता है मतलब अगर आप 5 question math का बनाने के बाद बोर हो गए या फिर दिमाग आपका चकर खा गया तो आप तुरंद वहां पर reasoning section पर switch कर सकते हैं आराम से कर सकते हैं कोई दिक्कत नहीं रहेगा अगर आप reasoning वहां पर बनाने के बाद कहीं पर stuck हो गए आप फिर से math section पर वापस आ सकते हैं इस चीज पर बहुत ज़्यादा ध्यान रखेगा ऐसा नहीं कि पूरा हम reasoning में सबसे ज़्यादा strong है मतलब reasoning पूरा करते जाएंगे करते जाएंगे और आप लोग का जो total time यहां पर दिया जाता है वो होता है 45 minutes का मतलब आप लोग का रहता है 45 minutes goal मिला के होता है 80 questions 80 marks के जिन में से आप लोग को क्या करना है अपने previous दोनों year के अपने हिसाब से जो cut up आपका रहता है state wise cut up वो देखना है और वही आप लोग का decide करेगा कि आपका safe zone में कितना attempt करना रहता है हमेशा याद रखिए previous questions और उसके cut up हमेशा देख के जाएगा exam appear करने के लिए इस इसको दिमाग में अच्छे से रख लेना तो यह रहा आप लोग का pre exam का factor फिर से बता देते हैं 40 question reasoning, 40 question mark मैंक्स में फुल मिला के 80 question और 80 marks के रहे गए आपके तो अगर आप एक question current बनाते हैं तो उसमें plus one का credit होता है अगर आप question attempt कर लिये हैं और वहां पे आपका round हो गया तो याद रखे उसमें point to five का penalty लग जाता है काफी बच्चों को यहां doubt होता है एक option आप लोग को मिलता है Mark for review Mark for review अब यह option दिया तो जाता है पर बच्चों का यह कमी काम नहीं आता है क्योंकि आप लोगों का total question बनाते बनाते 45 minute कव चला जाता है वो पता नहीं चलता है याद रखे अगर आप एक question solve कर लेते हैं और उसमें answer tick कर लिये हैं और उसको mark for review में रखे हैं फिर से बता रहे हैं आप एक question suppose question number one में option b आपको सही लगा और उसको tick कर लिये है पर थोड़ा सा doubt में आया और उसको क्या किये है mark for review में doubt ये है तो end में submit होने के बाद अगर ये correct होता है तो इसके लिए plus one मिलेगा अगर ये wrong होता है तो इसके लिए penalty मिलेगा ओके वो आपको instruction में already mention रहता है कि mark for review का मतलब होता है कि already आपका final submission के time ये भी आपका answer के हिसाब सही submit हो जाता है ओके clear हो गये सब कोई तो ये आप लोग का exam pre का पूरा pattern हमें हाट आपको बता दिये ओके I wish किसी को कोई doubt ने रहेगा टेलिग्राम पे कोई एक sir हमको पूछे होए थे कि ma'am exam related आपको कोई idea ने है sir I think कि ये starting जो मतलब आपको introduction में हम दिये है आपको ये पूरी तरह से clear हो जाएगा ओके तो ये रहा आप लोगों का पूरा pattern इसके पाद आजाते हैं कि pre exam के लिए आपको कौन से कौन से topic पे बहुत जादा ही focus करना है तो देखते हैं अगर reasoning section की हम बात करें तो reasoning section में जो compulsory topic आपको देखने होते हो आप लोगों को पता है वो चाहे pre हो चाहे में जो वो है आप लोगों का sitting arrangement ओके sitting arrangement और उसके बाद होता है puzzle ठीक है अब यहां से आप लोगों के अगर मान लीजिए तीन question आते हैं या फिर चार question आ सकते हैं मतलब 15 marks या फिर आप लोगों का 20 marks ओके क्योंकि पर question solve करने के पांच उसके sub questions रहते हैं उसके बाद जो आप लोगों के लिए रहा वो रहा आप लोगों का blood relation ओके अब यह exam to exam vary करता है ठीक है क्योंकि blood relation का pattern आम आपको बता दिये थे और उस पर किसे भी pattern की questions आ सकते हैं या तो blood relation से mix करके sitting arrangement या तो blood relation mix होके puzzle भी आते हैं okay तो कहीं ना कहीं आप लोगों का रहता है inequality और उसके बाद आप लोगों का रहता है प्लस उसी के साथ साथ सिलोप्स चीके ओके क्योंकि अगर आ रहा है तो यह पिछले साल के exam अगर आप लोग देखे होंगे तो कहीं ना कहीं यह आप लोगों का doubt clear ही हो गया होगा कि जो पहले के ट्रेंड जलता था कि इनीकुरिटी में question आना ही है तो 5 question सिलोप्स में question आना ही है तो 5 question पिछले साल के exam में यह trend फिलहाल नहीं चला है किसी किसी को उनके सेट में inequality से तीन question सिलोक से तीन question और किसी किसी पच्चों को inequality और सिलोक्स दोनों मिलाके भी उनके सेट में आये हुए हैं चीके तो इसी वह जिसे सबसे पहला चीज़ आप लोगों को जान लेना है कि यह तो पक्का आप लोगों का अच्छे से concept clear करके ही जाना है क्योंकि यह तो ऐसे topic है जो बहुत ही कम time consume करते हैं और आप लोगों का concept clear होने पर बहुत ही जल्दे आप लोगों को positive mark भी दिलाते हैं तो यह थे आपके major topics जो आप लोगों के क्या करते हैं मतलब शिवार लियाते हैं उसके बाद आपके छोड़े-छोड़े topic हो जाते हैं अगर RRB की बात करें तो वहां पर कहीं ना कहीं जो coding वाला topic है Coding to Coding वो भी आप लोगों का बहुत ही जादा value देता है अब वो new pattern वाला हो या old pattern वाला हो RRB इसको तो बहुत ही द्यान देता है किसी ना किसी slot में किसी ना किसी बच्चे को पांच माफ तो coding to coding से मिल ही जाती है तो इसे वज़े से यह रहे हैं आपके major topics उसके बाद आपका alpha numeric symbol series के बात कर लेते हैं याद रखिए जो logical topics होते हैं जो आप लोगे assumption, argument, course of action, cause effect यह सारे topic आप आराम से men's exam के लिए रख लेजिए प्री के लिए उसको skip कर देजिए क्योंकि normally pre exam में इन चीजों के साथ deal नहीं किया जाता है तो बचे कुछे topic जैसे कि मान के चिले आप लोगा क्या रहता है वहाँ पर direction वाला question, ranking वाला question उसके पाद आप लोगा alphabetical series कर रहा है इसमें से आपको कुछ-कुछ marks के ही question आते हैं, compulsory भी नहीं है कि आपको उन topic से question मिले ही मिले ठीक है पर फिर भी यह सारे जो है चोटे मोडे topic है उनको भी आपको cover करना बहुत जादा जरूरी है इसके next video के लिए भी आप लोग प्लीज मतलब stay tune रहे हैं कि इसके बाद हम आप लोग का coding decoding का topic स्टार्ट करवाने वाले हैं उसका आप लोगों को basics बताने के बाद हम previous और के जैसे जैसे questions आए हुए हैं सारे pattern cover कराने वाले हैं okay so please सारे के सारे video में आप लोग को channel subscribe करना सबसे जादा जरूरी है क्योंकि हम जो भी video जब भी upload करें आपके पस तुरंथ ही उसका क्या चला जाए notification चला जाएगा okay notification चला जाएगा तो आपका preparation जो रहेगा वह आराम से चलता रहेगा कोई दिक्कत नहीं होगा और अगर आप लोग को लगता है कि हाँ पढ़ाई आप लोग को समझ आ रहे हैं और यह हम जो video यहां पर आपको देर रहे हैं वो सारे आपके बहुत काम की है प्लीज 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 अपने जितने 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 फ्रेंस हैं सबके साथ आराम से share करें share करने वी तो कोई दिक्कत ही है नहीं और उसके माद अगर आप share कर लेते हैं तो हमारे सब्स्क्राइबर बहुत जादा बढ़ जाएगे उससे हमको भी लगता है जब बच्छे कि आप लोग हमको बोलते हैं मैं यह करवाइए वह करवाइए उससे हमको जादा एनरजी मिलता है कि हम और तोड़ा बहतर तरीके से इस प्वेशन आप लोग के सामने लाए ठीक है तो बहुत जादा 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 आप लोग के सपोर्ट की ज़र रहते तो प्लीज इस चैनल को जितना जितना हो सके शेयर जरूर करिएगा और बिल आइकन तो है ही ठीक है ठीक है तो अब आचाते हैं आपके क्वेश्चिन के पास ठीक है सो आप लोग को सबसे पहला चीज क्या करना है यह जो प्वेश्चिन था यह आप लोगों का आर रवी आया हुआ था और तीन मार का वेश्चिन इसमें से तीन क्वेश्चिन आपको आया हुए थे और यह 2018 में इस पैटन की क्वेश्चिन आए थे ठीक है बता है बहुत बड़ा बड़ा राके राजेश रामेश सूरिया यह सब नाम रहते हैं हम उसको क्या कहें हैं एबी सीड के हिसाब से बना दिये हैं तो कुछ नंगुस्त आप सीखी गए होगी कि खुद बना सकते हैं क्वेश्चिन इसके तरह रहा है तो मैक्सिमम मैक्सिमम आपसे two से three minutes को देना है तो maximum क्यूंकि एक मार्क के question मेर् पर एक मिनिट अगर आप दे भी रहे तो भी कोशिन एक नहीं कर सकते तीन मार्क के question को अगर तीनी मिनिट पुरा लगा दिया तब तो हो ही गई बात और आपको पताए कि अगर clerk exam है तो यहां के cut-off बहुत हाई रहते हैं तो आपको बहुत ज्यादा से ज्यादा question solve करने हैं तो इसको solve करने से पहला question आप लोगों के लिए read कर लेते हैं ताकि आप लोगों को उसको समझने में या पढ़ने में दिक्कत ना हो इना family of eight people दिमाग में रखिए जो हम पिछले वीडियो में आपको बताया रहते हैं आपको जो family tree बनाना है वो आठ ही लोगों को लेके बनाना है कोई unknown person उस tree में नहीं रहने चाहिए सबको समझ आया next there are three generations okay तीन generation के ही बनने चाहिए वो and two married couple okay यह data जो है यह दिमाग में fix कर लीजिए तीन generation का है वो family और उसमें दो married couple रहे रहे हैं okay question solve कैसे करें याद रखिए अगर line से line जूडते जा रहे हैं तो आपके लिए question पूरा easy है और direct है अगर line से line नहीं जूड रहे हैं तो हर individual data का tree बना लेजें okay हर individual data का tree बना लेजें और उसको बाद में merge करिए ऐसे merge करें कि वो 8 लोगों में ही सिमट जाए समझ आया सबको ठीक हम बता दिये अगर line से line जूड रहे हैं मतलब A, B और C फिर next line C को लेके शुरू हो रहा है फिर next line में B भी आ जा रहा है ठीक है तो line से line अगर जूड रहे हैं तो सही है पर अगर कोई एक line बीच में ऐसा आ रहा है उसका tree अलग से draw करिए और end में देखिए कि वो tree जो है वो कहां आप लोगों का जूडने के लिए काम आ रहा है समझ आया सबको ठीक है तो चले हम बनाते हैं हर individual line का tree A is brother of B A B का भाई है तो A बन गया भाई किसका B का clear है सब को हूँ हम आपको बोले वे थे who जो है वो किसको denote करना है just उसके previous person के लिए B जो है वो grand child of C याद रखिये child का मतलब उसका gender यहाँ पे clear नहीं हो रहा है child का मतलब son भी हो सकता है daughter भी हो सकती है B जो है वो grand child है किसका C का तो इसको draw कर लेते हैं तो C जो है वो grand parent के generation में चला गया तो C आगया grand parent और grand child के generation में कौन बेट है A और B बेट है जहां पे बोला है A जो है वो भाई है सबको समझ आया बीच में हम एक gap यहाँ पे दिये हुए है वो gap आप लोगा किस चीज में है grand parent grandchildren का बीच वाला generation जो आप लोगा parent का generation रहता है clear है सब कोई उसके बाद C is married to D C जो है वो D से शादी किया हुआ है आप लोगे लिए जानकाई के लिए बता जाते हैं अभी तक जितना बनाए है वहाँ पे C का gender कहीं पे clear नहीं हो रहा है अगर C का gender clear नहीं हो रहा है तो D का gender भी अभी तक clear नहीं है ओके next E जो है वो father of B है अब यहाँ पे E जो father है वो E C और D का ही पेटा होगा यह guarantee नहीं है कहने का मतलब है E इस घर का दामाद भी हो सकता है समझ आया इन लोगों के बेटी को E शादी कर सकता है या तो E इन ही लोगों का बेटा direct हो सकता है दो possibility आ रहे तो इस line को हम यहाँ पे दो possibility ना बना के अलग से draw कर लेते हैं E जो है वो पिता है किसका B का clear है सब कोई जबकि आपको यहाँ पे बोला हुआ था A B का brother है यह दोनों shibling है तो यहाँ पे यह जरूर है कि E जो है वो A B दोनों का पिता है ओके वो अगर B का पिता बन जा रहा है मतलब A B दोनों का वहाँ पे वो father है यहाँ तक सब कोई clear D is a father-in-law of F D जो है वो ससूर है अब ससूर के नाते यहाँ पे हुआ D जो है वो plus हो गया इसके मदलब C जो है वो minus हो गया तो D जो है वो ससूर है किसका F का इसका मतलब ऐसे बना B के बेटे या बेटी से F शादी किया हुआ है या की हुई है यह एक data यह एक data समझ आया D जो है वो ससुर है F दामाद है या बहू है ये डेटा नहीं है पर F D के बेटे या बेटी किसी शे शादी किया हुआ है या किय हुई है यहां तक क्लियर Next E जो है वो ब्रदर है किसका G और H दोनों का तो इसी में ही इसको जोड देते हैं E जो है वो भाई बन जाता है किसका G और H E भाई है G का भी और H का भी ये तीनों आपस में शिवलिंग से पर G एच का जेंडर फिलहाला भी तक पता नहीं है Next डेटा है H जो है वो अर्ट आउफ B है H जो है वो क्या है आंटी है किसकी B की तो H बन गए आंटी मतलब यहां पे हो गया फीमेल जेंडर तो H यहां पे आपको clear ली दिख रहा है वो B की आंटी ही बन रही है उसके बाद बोल रहा है G जो है वो अन्मेरेड है इस फामिली में इस फामिली में G जो है वो क्या है अन्मेरेड है तो इसका मतलब G का शादी तो आप कहीं पे भी करवा नहीं सकते हैं तो G का शादी यहाँ पे हो नहीं सकता तो यहाँ पे आप लोगों का data यहीं खतम हो जाता है तो data जब यहाँ पे यह खतम होता है तो हम लोगों को करना क्या है तो देख लिजी इसको कैसे हम लोग जोड सकते हैं तो इसको जोडना कैसे है इसको जोडने के लिए हम लोग क्या करेंगे यहां पर आप लोग को D धर दिख रहा है D के नीचे जेनरेशन में कोई एक इनसान से किसको शादी करना है F को शादी करना है H, G, E यह तीनों आपस में शिवलिंग दिख रहे हैं अब यहां पर एक ही चीज़ हमको यह लग रहा है कि F जिस इनसान से शादी करेगी या करेगा वो H से हो वो E से हो जिस से भी हो ठीके उससी उन्ही का ही जो मतलब क्या आपस्प्रिंग्स होंगे वो A और B बनेंगे क्योंकि अगर आप priority में देखने जाए कोई unmarried है उसके आपस्प्रिंग्स आप priority में नॉमली नहीं बनाते तो आप लोग वहां पर क्या करते है तो अब आप लोग को क्या करना है हम कहा तक बताए अब एक चीज़ ध्यार में रख लीजिए F की शादी जो है अब ये तीनों अगर बच्चे हैं तो ये तीनों बच्चे इस जेनरेशन में आपको fix दिख रहा है ठीक है क्यूंकि F इनका बच्चा तो है ही नहीं तो अब इसको जब आप सुधार ले आते हैं तो अगर आँटी बन रही है तो जाहिम सा बात है जो H है उसके शादी आप F से नहीं कर सकते ठीक है? ओके? तो इसके वज़े से आप लोग का जो H आँटी बन गई वो यहां आगे तो बच्च कौन गया है? E बच्च गया है कौन बन? A और B क्लियर है सब कोई? जिसको डाउट है आप उनको यह बता दे रहे हैं कि आपको बोला हुआ है A और B जो है वो बच्चे है तो जाहिर सा बात है आप फर्स्ट प्रेफरेंस यही देंगे कि वो बच्चे किसे मैरेड कपल के हो ना ही कि किसी सिंगिल पैरेंट के यह आप लोग का जो बेसिक कॉमन सेंस होता है अगर डेटा सिंगिल पैरेंट का दिया गया है तो अलग बात है डेटा सिंगिल पैरेंट का यहां कुछ नहीं है इसका मतलब आपका फर्स्ट प्रेरिटी जाता है किसी mad couple के ही वो बच्चे हो clear है सब कोई G का आप शादी करवा नहीं सकते H बकाइदा आंटी बन रहे है तो H शादी कर नहीं सकती तो बच्चे के उस family में कौन E जो शादी कर रहा है F से clear है सब कोई आप सबसे बड़ी पात जो पूरे question में आप लोगों को नहीं मिला है वो यह है B का zender clear नहीं है और G का यहाँ पे zender clear नहीं है ओके दिहान देने वाले बात याद रखो यहाँ पे एक भी line ऐसा नहीं है जो B का zender clear करे या G का zender clear करे तो G का zender यहाँ पे either plus और minus होगा B का भी zender यहाँ पे either plus और minus जाएगा clear है सब कोई ओके अच्छे से समझ आया C जो है वहाँ पे female, D male है ओके फिर से देख लेते हैं question में क्या था आपका criteria teen generation है, दो married couple है okay, teen generation का family है CD, एक married couple EF, एक married couple और कोई criteria bound नहीं था fulfill होने के लिए तो यह हो गया आपका इस question का पूरा family tree okay, clear हो गये यहाँ पे जो बताने वाले चीज आप लोग को है वो क्या है, याद रखिए question अगर पूछेगा how G is related to F okay, how G is related to F तो हम आपको बताए थे how वाले question का आपको कैसे समझना है G F की क्या है okay, तो जब कि आपको पता है G male है या female है नहीं पता option कभी भी नहीं देगा कि either brother-in-law और sister-in-law इतना बड़ा कभी नहीं दिया जाता है सीधा option में आपको क्या दिया गया होगा C and D या फिर cannot be determined clear है सब कोई सब को समझाया वैसे ही, because under clear नहीं है अगर बोलता है how B is related to D okay, ऐसा equation हम अल्रेड़ी करवा चुके है how B is related to D तो आप वहाँ पे इसका gender clear नहीं है, तो either grandson और granddaughter बोल सकते हैं या तो option में आपका कौनसा word रहेगा grand child अगर इनमें से कोई भी word नहीं रहता है तो स्तीथा option में आजाओ, cannot be determined clear है सब कोई, okay तो ये questions अब लोगों का clear हो गया अब move करते हैं next question पे ओके ये रहा next question आप लोगों के लिए चीक है, ये भी आप लोगों का RRB clerk में ही आया हुआ था जैसे कि आपको बोले हुए हैं, इस वीडियो में हम सारे previous इर की question कर रहेंगे तो ये आप लोगों का RRB clerk का था, दुख की बात ये है कि इसमें से आपको two questions ही आए हुए थे ठीक है, ओके, दो ही questions आपको solve करने थे, दो मा के question आया थे, ये भी आप लोगों का puzzle format का ही question है, ओके so, इस question में भी आपको वही मतलब तरीका अपनाना है कि अगर आप लोगों को सारे consecutive data मिल जाते हैं तो directly bid जाएगा, अगर नहीं मिलते हैं तो data को क्या करें, इंडिविजुली बनाईए, फिर उसको merge करने की कोशिश करें data कहा तक limited है, पहले देख लेते हैं, बोला है घर में 6 ही लोग है, 6 members है तो वही 6 लोगों को लेके ही ट्री बनाना है, 3 generation का घर है, ओके, family में 3 generation है, among them 2 are married couple, घर में 2 ही शादी शुदा couple है, ओके समझ आया, ओके, तो आपको 2 couple लेके बनाना है, and 2 लोग male है, तो data यहाँ पर यह मिल गया, इस घर में 2 ही male 4 female है, ठीके 2 male है, 4 female है 3 generation का है, और 2 married couple है, data दिमाग में fix bit गया, ओके, अगर आप beginner level पे हो, यह data को थोड़ा-थोड़ा side में लिख लीजिए, ठीके, क्योंकि exam hall में यह जो चीज़े हैं, आपको लिखने की ज़रत नहीं है, जब आप बहुत प्रैक्टिस करते रहेंगे, तो आप लोगों को exam में इस चीज़ को अराम से दिमाग में fix करने के लिए भी idea हो जाएगा क्या बोला है, next, E जो है, वो mother-in-law of B है, इसका मतलब E जो है, वो सासु-maa है, अब किसके? B के, मतलब B बहु हो सकती है या तो भी दमाध हो सकता है, पर E जो है, वो composer ली सासु-maa ही है, खडूस वाली, ठीक है, next देखते हैं A, who is unmarried, यहाँ पर आपको यह क्या पोल रहा है, stress किसको कर रहा है, A को stress कर रहा है, जो कि शादी नहीं किया हुआ है, okay, A इस घर का, इस family का एक सदसे है, जो शादी नहीं किया हुआ है, and if, मतलब A, F, यह दोनों क्या है, shivlings है, मतलब A और F के parents जो है, वो same होंगे, okay, और उसके साथ condition applied है, A शादी चुदा नहीं है, मतलब दो married couple में A उस list में नहीं आ रहा है, okay, next, B जो है, B का husband उसका एक ही बच्चा है, ठीके, B's husband has only one child, लड़का हो या लड़की हो एक लोगता बच्चा है, B का पती है, इसका मतलब क्या बन रहा है, B लड़की बन गी, और B के पती के एक ही बच्चा है यहां पर, okay, यह लड़का हो सकता है, लड़की हो सकते पर एक ही बच्चा है, D जो है वो F का पिता है, अगर D F का पिता बन रहा है तो D यहां पर A F दोनों का पिता बनेगा, D को बना लेते हैं पिता A F दोनों का, okay, 6 लोगों को लेके यह family को squeeze करना है, यह दो data है, इनको केसे जोडने से यह एक family बनेगे देखिए, D male है, E female है, तो D E की शादी करवा लेते हैं, एक married couple आ गए, third generation में यह लोग बैठ गए, इनके पच्चे कौन-कौन है, A F, बकाइदा A शादी शुदा नहीं है, तो इनके जो दो बच्चे यहां पर आ रहे हैं, एक बच्चा यहां, एक बच्चा यहां, तो A अगर शादी शुदा नहीं है, तो A को यहां डाल देते हैं, जो शादी शुदा वाला बच्चा है, वो F बन गया यहां पर, clear है सब कोई, 2 married couple, 3 generation, और सिर्फ दो ही male member हैं, दो male member हमें यहां पर clearly दिख रहे हैं, कौन-कौन D और F, मतलब इस गर में बाकित जितने बच गये सारे female होंगी, A बन गई female, यहां पर नीचे कौन-कौन बचे, A, B, C, D, E, F, तो यहां पर यह हो गया आपका A, B, बचा C, C, B, F, D, E, F, clear हैं सब कोई, तो इसको लेके आपको सारे के सारे gender generation सब clear है, इसको लेके दो मापके ही RRB clerk के previous question आये हुए थे, इसी pattern के, देखिए हम आप लोगो क्या बताने की कोशिश करें, हम जो A, B, C, D में किये हैं, बस वहां पर राकेश रमेज आपको नाम आ सकते हैं, पैटन आपका यही था, I think आप सब लोग clear हैं, इस type के previous year के questions अगर और जादा चाहिए रहेगा तो आप हमको बोल सकते हैं, हम आपको PDF अगरा प्रोवाइड कर देंगे, तो फिलहाल यह रहे तो questions आपके blood relation पे, next time process करते हैं inequality के questions पे, जो आपके previous year RRB Club पे आएवे थे, okay, so आ जाते है next inequality question पे, okay, so आ जाते हैं अब inequality के question पे, देखें कुछ का पर आप लूग के लिए यह है, कि हमको 2018 के जो question मिले कुछ-कुछ slot के, वहां पे inequality के questions आपको directly आएवे थे, हम यहां पे दो question बनाएंगे, उसके बाद फिर से और दो-तिर question बनाएंगे, ठीक है, तो सबसे पहला चीज़ आप लोगो यह बता देते हैं, कि हम inequality के, either or case or basic concept पे, जबकि यहां पे coded format तो है नहीं, direct questions है, तो इस पे video हम already upload कर चुके हैं, तो सबसे पहले हो videos पे जाके, अपने basics clear कर लीजिए, उसके बाद आप लोगो यह question बनाना जो है, वो आसान हो जाएगा, already अगर basics cleared है, तो यह questions इस type के आते हैं, यह within seconds में बनने वाले question है, ठीक है within seconds, जो आपको क्या करने है, statement देखने हैं, तुरंद true या false लगाने हैं, तो देखिए आपको prelims में normally ऐसे equation आते हैं, जहांपे 2 conclusion, only one follows, only two follows, either one or two follows, neither one or two follows, both follows, उसमें से कौन सा correct आएगा, आपको वो conclusion में टिक लगाना है, तो पहला conclusion देख लेते हैं, आपको बोल रहा है, P से U को जो है, वो path है या नहीं, अगर आप बात करें तो P से Y को path है, Y से H को जो है, वो path break हो जा रहा है, इसका मतलब अगर रस्ता ही नहीं है, तो हम आपको अपने basic वाले वीडियो में बता चुके हैं, अगर रस्ता नहीं है, तो conclusion नहीं draw हो पाएगा, होके तो पहला वाला conclusion क्या हो गया, false, second conclusion N less than H है, हम आपको बताये हैं इसको ऐसे पढ़िए, H greater than N, मतलब H से N को जाने के लिए रस्ता है या नहीं, तो H से चलना शुरू करते हैं, एच यहां पे है, N यहां पे है, H से U जा सकते हैं, U से T जा सकते हैं, T से N जा सकते हैं, इसका मतलब H से N भी आप जा सकते हैं, greater than symbol, greater than symbol, equals to symbol, तो greater than और equals to पे priority को है, greater than symbol, यहां पे दिया गया है greater than, मतलब second वाला true है, मतलब इस question पे आप क्या tick लगाएंगे, only two follows, clear होगे सब कोई, okay, next question पे आ जाते हैं, next question में conclusion बोला है, excuse me, D greater than V, तो आपको क्या करता है, D से V को path है या नहीं देखो, D से C को path है, D से C को path है, C से V को path है, इसका मतलब D से V को path है, अब अगर यहां पे देखें, तो यहां पे equals to है, यहां पे greater than equals to है, तो अब अगर आप देखें, priority के हिसाब से, greater than equals to आपका priority लेता है, पर conclusion में क्या बोला हुआ है, conclusion में आपको greater than दे दिया गया है, तो यह वाला क्या हो जाएगा, false, clear है सब को, D से V को जाने के लिए पाथ में ही जब greater than symbol है नहीं तो वो conclusion में आएगा कैसे आप class में हो ही नहीं तो attendance आपका आएगा कैसे आप कुछ बच्चे सोचें कि मैं proxy illegal काम नहीं होता है सिर्फ legal में चलो ठीक है तो next आ जाते हैं V greater than equals to H तो कहां पर कहां जाना है वी से H को जा रहा है अब दुबारा यहां पर देख लेते हैं V से H तो V से F, F से G, G से H यहाँ पाथ तो यहाँ पर exist कर रहा है greater than, greater than, greater than equals to greater than है greater than equals to है अब यहाँ पर priority call है greater than symbol यहाँ पर आ जाता है priority में दिया क्या गया है greater than equals to अब priority को तो आप ignore नहीं कर सकते हो दोनों false है, either on होने के कोई भी रूल यहाँ पर लागू नहीं हो रहा है तो यह दर क्या हो जाएगा answer neither one nor two follows, I think आप लोग सब कोई clear हो गए, ठीक है, आप आजाते हैं next questions पे, okay okay, so यह रहे आपके next two questions पहले बता देते हैं, यह दो questions हमको फिलार आरार भी PO के previous question में मिले थे, okay क्योंकि क्लरिकल के हम जो भी प्रिवेजर के questions में आपको stats में मिला हमको सारे direct questions मिले तो PO के लेबल पर यह question आये, यहाँ पर direct question नहीं है, statement यहाँ पर पहले question में आप लोग देखिए, यह एक statement है, semi-colon से divide किया गया, यह दूसरा statement है, ठीक है, पहला statement, दूसरा statement, दूसरे question म के बाद, तीसरा statement, ठीक है, ओके, तो यह हमको, आपको, यह हमको मिला, आपके RRB PO pre question में, ओके, तो अब इसको solve कैसे करना है, याद रखिए, इसके लिए भी pen paper की जरुवत नहीं है, कैसे solve करिए, जब आपको multiple path दिये जाते हैं, हमेशा याद रखिएगा, starting point से लेके, common element क पास जाईएगा, starting element, उसके बाद common element, उसके बाद end element, ओके, जैसे कि एक आपको conclusion बता दते हैं, यहाँ पे बोला है, जे क्रिटदन H, मतलब J से H को path देखना है, okay, starting element J है, ending element H है, अगर पहला वाला path देखे, पहला वाला statement, वहाँ पे H है, पर J नहीं है, दूसरा वाला path दे statement को जोडने है, जोडने के लिए क्या चाहिए, common element, एक ऐसा element जो इस statement में भी हो, और इस statement में भी हो, तो वैसा element हमको यहाँ पे clearly दिख रहा है, वो कौन है T, T एक ऐसा element है, जो पहला statement में भी है, और दूसरा statement में भी है, okay, तो आपको J से निकल के जाना है T के पास, T से निक statement को ignore मार दो, okay, तो J से T के पास जाएंगे, बोला है J equals to L, L के बाद आपको दिया गया है, L greater than equals to T, J से T बन गया, T से H, T greater than equals to H, अब अगर इन दोनों को आप जोडेंगे, तो यह बन गया, आपका question, answer देने के लिए statement, okay, answer देने के लिए, पस इन यह चीज़ों की requirement है, बाक element, बाकि जो मिलते हैं रस्ते में सब को ignore मार रही है, अगर यहाँ पे ध्यान से देखें, तो J से H के बीच में, J से L, L से T, T से H, path exist कर रहा है, अब वहाँ पे path में equals to greater than equals to, priority कौन बन रहा है, priority आपका बन रहा है, J greater than equals to H, अगर यह answer हो रहा है, J greater than H false हो जाएगा, J equals to H भी false हो जाएगा, ओके, बट इन दोनों को अगर combine करेंगे, तो आपको क्या मिलेगा, J greater than equals to H, either or के वीडियो में आपको बताय हुए थे, individual statement false है, element same है, इनको combine करोगे, अगर यह statement में valid होगा, तो यह दोनों आपका क्या है, either or में जाएगे, clear है सब कोई, individual statement false, element same, दोनों conclusion को merge कर होगे, तो वो statement में validate होते हैं, तो वो दोनों conclusion क्या होगे, either or follow करेंगे, clear है सब कोई, okay, next वाले में आजाते हैं, बोला है, W greater than M, W से M को path देखना है, W कहा है, W आपका यहाँ भी है, और यहाँ भी है, M यहाँ पे है, अब W से M अगर आप देखेंगे, यह फहला वाला path और second वाले path में, B मिल रहा है मुझको, ठीके, W से M अगर आप पहले और तीसरे में देखेंगे, तो मुझे कोई common element मिल नहीं रहा है, जुडने के लिए, मतलब, पहले question को answer देने के लिए, तीसरा वाला statement, useless है, okay, आपको क कहां जोड़ना है, पहले और second को जोड़ना है, W से M, तो W से जाएंगे B, B से जाएंगे M, आप लोगों को जानकारी के लिए बता देते हैं, बुद्धी लगाने के जर्रत ही नहीं है, ध्यान से देखें, W से निकलने के लिए ही symbol नहीं है, यहां, okay, symbol का चेहरा W से उल्ट ही नहीं है, जो W को लेके M से जोड़ पाए आपको, W के बाद Q है और A है, ना यहां पर Q है, ना यहां पर A है, समझ आया, तो यहां पर W से निकलने का रस्ता नहीं है, यहां से W जोड़नी नहीं पा रहा है, तो कोई option आपके पास बचा नहीं है, तो पहला conclusion क्या हो है, तो K कहा है, Q कहा है, देख लेते हैं, K जो है, वो पहले वाले में है, Q जो है, वो तीसरे वाले में है, और बीच में कहीं नहीं है, तो पहले से तीसरे को जोड़ने के लिए common element जो है, वो है, Q WA, तो Q WA, कुछ नहीं है, पहले से तीसरे में कोई common ही element नहीं बच रहा है, जो आपको क्या करें इनको जोड़ें अगर पहले से दूसरा दूसरे से तीसरा आप देखें तो के से निकलके आप बी तक जाएं चीके के से निकलके आप बी तक जाएं इसको क्या कर सकते हैं के से निकलके बी तक जाएं बी से निकलके आप डबलू तक जाएं और डबलू से से निकल के आप क्यों तक जाहिए यह दूसरा रस्ता बन रहा है कि हमेशा याद रखें को करने का मोस्ट पॉसिबल वे आपको डूड़ना है ठीक है बच्ची क्या करेंगे जल्दी जल्दी में देखेंगा रहे कोई कॉमनी ने यह चलो तोड़ देते हैं अब अगर आप पि होते हैं अगर सारे पॉसिबल वे आउट फॉल्स हो गए तो अल्टिमेटल वो फॉल्स हो जाएगा क्लियर हुए सब कोई अगर सारे वे आउट फॉल्स होते हैं तो वो अल्टिमेटली क्या हो जाएगा फॉल्स हो जाएगा तो इस रस्ते में भी के से बी के से बी को रस्त के वो भी काम नहीं कर रहा है तो इसको क्या करना है दोनों में कोई भी क्वालिटी ऐसा नहीं है जिसको लेकर आप इनको डाल सको तो यह दोना क्या बन जाएंगे आपके नाइटर वन नौर फॉलूस समझ आया तो हम आपको ब्लड रिलेशन के क्वेश्चिन करवाएं और यहां पर इनकोलिटी के क्वेश्चिन करवाएं और यह सारे प्रीविएस यह पेपर्स पर ही बेश्चिन करते हैं कि सिलॉक्स सुरू करवाएं ताकि प्रीवेस से क्वेश्चिन उसको लेके हम बनाएंगे फिर से पता देते हैं अगर आपको हमारा पढ़ाना सही लग रहा हो अच्छा लग रहा हो तो प्लीज अपने दोस्तों से शेयर जरूर करिएगा आप जितना मोटिवेट हम को करेंगे हम उतना नहे तरीके का औ करनाने के कोशिश करेंगे ओके सो आज के लिए इतना क्वेश्चिन हो गया थैंक्यू सो मच अगर आपको अच्छा लगे तो प्लीज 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 कमेंट हमको करना बिल्कुल ना भूलेगा और इसको लाइक बीज़र कर देजिएगा और शेयर तो बिल्कुल करेगा थैंक्यू